सेल्फी मैंने ले ली आज, सर पे मेरे रहता, मैं सिंगर नहीं बन सकता। अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Bilal from videowaliSarkar। और भाई आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं Pakistan के अंदर ऑफिशियली लॉन्च होने वाली 2022 की पहली डिवाइस की, जो कि है Vivo V23e। अब इस मोबाइल फ़ोन के रिलेटेड आप लोगों की तरफ से मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि इस मोबाइल फ़ोन के रिलेटेड आप लोग वीडियोस बनाएं, और टू बी ऑनेस्ट मैं चाहता था कि मैं इकट्ठी एक ही वीडियो बनाऊं जिसके अंदर मैं इस मोबाइल फ़ोन की सारी जो स्पेसिफिकेशंस हैं, सारी जो डिटेल्स हैं वो आपको बता दूं, क्योंकि दो हज़ार बाईस के अंदर मेरी यही कोशिश रहेगी कि थोड़ा और अच्छा कंटेंट जो है वो आप लोगों के लिए लेकर आया जाए। तो अगर आप इस चीज़ को सपोर्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ओवर फिफ्टी परसेंट हमारे जो व्यूज़ हैं वो ऐसे लोगों की तरफ से आते हैं जिनने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। तो that is something, दो हज़ार बाईस में ज़रा सब्सक्राइब कर लो। और वैसे भी अभी तो वो दो मिलियन करीब करीब नज़र आ रहा है, दूर से नज़र आ रहा है, मतलब नज़र आ रहा है, वो आप किसी गार में होते हो ना, दूर से हल्की सी रोशनी की किरण नज़र आ रही होती है, वो सीन है। तो यार उस चीज़ को कर लेंगे। आ, मेरे पास वीवो का V23e जो है वो यहाँ पर मौजूद है, और मेरे पास इस टाइम दो कलर्स मौजूद हैं। और इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, मैं एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि इस मोबाइल फ़ोन की जो लुक है वो काफ़ी हद तक वैसी ही रखी गई है जो कि वीवो की इससे पहले वाली जो डिवाइसेस थी उन जैसी है। काफ़ी स्लिम एंड स्मार्ट डिवाइस है और लाइट वेल भी, लाइट वेट भी फील होती है। ये ब्लैक कलर के अंदर भी अवेलेबल है और दूसरा इसका ये वाला मल्टी शेड का कलर है। वैसे यार आजकल हम मेहनत बहुत कर रहे हैं, आप बैकग्राउंड को ज़रा गौर से देखो फिर इसको देखो, तो हम मेहनत करते हैं बस हम दिखाते नहीं हैं, तो मैंने कहा बता दूं ज़रा। अच्छा खैर, इसका जो कलर है और जो इसका वेट है, लुक है, वो बहुत अच्छी लगती है मुझे, लेकिन मोर और लेस मसला ये है कि वीवो ने इस चीज़ को काफ़ी लो रेंज के अंदर भी दे दिया है। और ये जो मोबाइल फ़ोन है ये मुझे मिला है forty nine thousand nine hundred ninety nine का, लेकिन मुझे खबर ये आ रही है कि इसका जो official price टैग है वो इससे ज़्यादा आने वाला होता है। तो वीवो के जो फ़ोन्स हैं ऑब्वियसली बाकी भी लोकल मार्केट के फ़ोन्स की तरह जब आप मार्केट से ख़रीदने जाते हैं तो आपको official price टैग से नीचे मिल जाते हैं। मुझे ये मोबाइल फ़ोन forty nine thousand nine hundred ninety nine का मिला है। डिपेंडिंग अपॉन कि आप इसको किस डीलर से बाय कर रहे हैं, आपका जो प्राइस टैग है वो डिफरेंट हो सकता है। मोबाइल फ़ोन की लुक और फील की अगर आप बात करते हैं तो वो मुझे काफ़ी डिसेंट लगी है। Design इसका मोर और लेस वैसा ही है। बैक पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जिसमें मेन कैमरा 64 मेगापिक्सल वाला है। इसके अलावा बैक पर ग्लास दिया गया है, फ्रंट पर भी ग्लास है। आ, कौन सा ग्लास है उसकी खास कोई प्रोटेक्शन मेंशन नहीं की गई और मुझे लग रहा है कि नॉर्मल ग्लास ही लगाया गया है। बॉडी जो है वो प्लास्टिक की बनाई गई है। एक बड़ा सरप्राइज जो मुझे देखने को मिला वो ये है कि हेडफोन जैक को रिमूव कर दिया गया है। अब अगर ये फ्लैगशिप फ़ोन होता ना तो I could have understood कि यार ठीक है आपने हेडफोन जैक रिमूव कर दिया है, ये मोबाइल फ़ोन जिस रेंज का फ़ोन है उस रेंज में लोग अभी भी अच्छी हैंड फ्रीज खरीदते हैं और एक्सपेक्ट भी करते हैं, तो उसकी रिमूवल मुझे थोड़ी सी ऑफ लगी है। यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं ज़रा SIM slot चेक करना चाहूँगा कि इस मोबाइल फ़ोन के अंदर सिम सिचुएशन कैसी है। और SIM slot जो है वो आपको इस मोबाइल फ़ोन के नीचे वाली साइड पर देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास ड्यूल सिम की ऑप्शन अवेलेबल है और मेमोरी कार्ड की भी ऑप्शन अवेलेबल है, लेकिन ये एक हाइब्रिड SIM slot है, जिसका मतलब ये है कि या तो आप दो सिम्स लगा सकेंगे या फिर आप एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकेंगे। आप एट अ सिंगल टाइम दोनों चीज़ें नहीं लगा सकते, जो कि मुझे एक अजीब चीज़ लगी है। वेट की अगर आप बात करते हैं तो मेरे एस्टिमेट में this is this is around एक सौ अस्सी ग्राम। चेक करते हैं कि क्या बनता है। यार आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग वेट में इंटरेस्टेड थे, मैं तो रैंडमली शुरू किया चेक करना और उसके बाद मुझे लोग कहते हैं कि भाई आप चेक नहीं करते। और ये एक सौ बहत्तर ग्राम है, तो जैसे मैंने बताया है कि मोबाइल फ़ोन का जो वेट है वो बहुत लाइट है। इस मोबाइल फ़ोन के अंदर कुछ और चीज़ें भी मुझे लाइट लगी हैं, मेरे हिसाब से उनका हैवी होना ज़रूरी था। और लाइट चीज़ों की बात हो ही रही है तो इस मोबाइल फ़ोन का सबसे बड़ा प्रॉब्लम कहूँ या मैं ये कहूँ कि सबसे बड़ा वीक पॉइंट जो है वो इस मोबाइल फ़ोन का Display होने वाला है। अब टू बी ऑनेस्ट Display की क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। एक एमोलेड Display है जो कि 60 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के ऊपर काम कर रहा है। बट आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि ये मोबाइल फ़ोन मुझे लोकल मार्केट से डिस्काउंट के बाद पचास हज़ार की रेंज में मिला है। तो इस मार्केट की प्राइस टैग में जनरली सब फ़ोन्स ही आपको एमोलेड प्रोवाइड कर रहे हैं और उसके अलावा जितने भी फ़ोन इस रेंज में आ रहे हैं वो सब एमोलेड 120 हर्ट्ज या 90 हर्ट्ज के साथ आ रहे हैं। तो इस मोबाइल फ़ोन के अंदर 60 हर्ट्ज दिया गया है। एक और बहुत बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो है वो ये है कि यार इस मोबाइल फ़ोन का जो फ्रंट Display का लुक है ना वो तीस हज़ार की रेंज की डिवाइसेस वाला है, तो वो चीज़ मुझे थोड़ी सी ऑफ लगी है। ऑन the contrary जो Display की क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है। फ्रंट Camera यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नॉच के अंदर लगाया गया है, क्योंकि इस रेंज के अंदर जनरली हम पंच होल्स देखते हैं तो वो भी एक ऑफ चीज़ है, लेकिन इसके अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है। तो फंक्शनैलिटी वाली साइड से मोबाइल फ़ोन काफ़ी अच्छा है। बट अगर आप Design की बात करेंगे ना स्पेशली फ्रंट से, तो दिखने में ये ज़रा अपने से नीचे की रेंज की डिवाइस लगती है। Display की क्वालिटी वैसे टेन एटी पी है तो आपको वहाँ पर कोई मसला नहीं आने वाला। ब्राइटनेस भी बहुत अच्छी लगी है, कलर कंट्रास्ट रेशियो भी बहुत अच्छी है, तो यूजेज के अंदर आपको मसला नहीं आएगा। बट कोई बंदा देखेगा ना तो वो ये समझेगा कि ये कोई तीस पैंतीस हज़ार रेंज की डिवाइस है, उससे ऊपर की ये डिवाइस नहीं लगती। इंटरनल्स की अगर आप बात करते हैं तो इस मोबाइल फ़ोन के अंदर काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरनल्स लगाए गए हैं। यहाँ पर आपको आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, जो कि इस प्राइस कैटेगरी में रैम वाली साइड से स्टैंडर्ड है, लेकिन स्टोरेज वाली साइड से आपको दो सौ छप्पन जी बी वाली स्टोरेज वाले फ़ोन भी मिल जाते हैं। लेकिन उसका ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि मेरे ख्याल से एक सौ अट्ठाईस जी बी मोर और लेस काफ़ी ज़्यादा है और आपकी यूजेज को पूरा कर देगी। यहाँ पर जो Processor लगाया गया है वो है MediaTek का Helio G96। अब MediaTek का Helio G96 Pakistani market के अंदर इन्फिनिक्स की Note 11 सीरीज से स्टार्ट हो जाता है आना, मतलब वो Note 11 सीरीज सबसे लोअर प्राइस पॉइंट है जिस पे आपको जो G96 का Processor है वो देखने को मिल जाता है। उसके बाद यही G96 का Processor आपको टेक्नो के अंदर भी देखने को मिल जाता है। और G95 जो कि G96 से पुराना Processor था वो इन्फिनिक्स के 0X Pro के अंदर अवेलेबल है और 0X Pro 48,000 official price tag के साथ आता है। और उस मोबाइल फ़ोन के अंदर 108 मेगापिक्सल का Camera, 120 hertz AMOLED, in display fingerprint scanner, वो सब कुछ मौजूद है। तो उस हिसाब से मैं ये कहूँगा कि अपनी प्राइस कैटेगरी के साथ थोड़ा सा अंडर पावर Processor है, लेकिन आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम पे कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर आपको जो ब्रांड मिल रहा है वो वीवो है एंड डेफिनेटली वीवो की जो ब्रांड वैल्यू है वो मार्केट के अंदर थोड़ी सी ज़्यादा है। परफॉर्मेंस की अगर आप बात करते हैं तो हमने इस मोबाइल फ़ोन के ऊपर Antutu रन किया है और Antutu के वही स्कोर्स आए हैं जो कि आप इस रेंज की डिवाइस से एक्सपेक्ट करते हैं। ये तकरीबन तीन लाख के करीब का स्कोर आपको प्रोवाइड करती है। इसके अलावा अगर आप बाकी स्पेक्स की बात करते हैं तो इस मोबाइल फ़ोन के बैक साइड पर ट्रिपल Camera सेटअप में मेन तो 64 है, उसके अलावा जो बाकी दो सेंसर है उनमें एक 8 मेगापिक्सल का सेंसर लगाया गया है और एक सेंसर जो लगाया गया है वो 2 मेगापिक्सल का है। तो पीछे दो कैमरे हैं, एक सेंसर है और फ्रंट Camera जो है वो 50 मेगापिक्सल का है। और front camera to be honest ना इस प्राइस कैटेगरी में एक बड़े ही यूनिक स्पॉट पे आ जाता है क्योंकि इस रेंज में इतना बड़े मेगापिक्सल साइज वाला फ्रंट Camera आपको जनरली देखने को नहीं मिलता। क्वालिटी की अगर आप बात करते हैं तो सेल्फीज इस मोबाइल फ़ोन की बहुत फिट है। तो जितने भी लोग हैं ना जो गाना गाते हैं कि सेल्फी मैंने ले ली आज सर पे मेरे रहता, मैं सिंगर नहीं बन सकता, तो वो वाला जो गाना गाते हैं ना लोग, उनके लिए ये फ़ोन जो है काफ़ी अच्छा होने वाला है। लेकिन इस मोबाइल फ़ोन का एक छोटा सा फ्लिप साइड ये भी है कि ये आपको वो चाइनीज़ जापानीज़ कैरेक्टर सा भी बना देता है, वो जो मैस्कॉट टाइप के आते हैं ना, I don't know ये क्यों ऐसा करता है, लेकिन ये चिट्टा मतलब बाकायदा पेंट फेर देता है कि आप तो चिट्टे हैं, तू तू गोरा होगा, मैं करूंगा तुझे गोरा। ये वो वाला फ़ोन है, ये लड़ पड़ता है आपसे, तो आप खुद भी परेशान हो जाते हैं कि इतना गोरा बंदा कौन आ गया है। मतलब इस सुफियान की बाजू गोरी करनी है यार, उसने सुफियान की शर्ट ब्लैक कलर की थी, उसने शर्ट को भी गोरा कर दिया, उसने कहा सब गोरे होंगे सब वाइट होंगे। आ, तो ये चीज़ सेल्फी के अंदर किसी हद तक अच्छी ही रहती है क्योंकि इसको आप थोड़ा टोन डाउन कर जाते हैं तो लुक जो है वो बेहतर आ जाती है और मुंह के ऊपर ये हल्का सा शिमर भी देता है। इसका नुकसान ये है कि अगर आप फ्रंट या बैक Camera से वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी ऑफ हो जाती हैं। पहली चीज़ जो मुझे समझ नहीं आई वो ये है कि जैसे ही आप वीडियो रिकॉर्डिंग के ऊपर जाते हैं रेजोल्यूशन कम हो जाती है और आपको ये बड़ा वाज़ेह तौर पर feel भी होता है। लाइक आप फोटो खींच रहे हैं, आपने वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट भी नहीं की, आप सिर्फ वीडियो मोड पे जाएंगे ना तो आपको feel होगा कि क्वालिटी जो है ना मोबाइल फ़ोन की वो डाउनग्रेड हो गई है। अब मुझे नहीं पता कि ये एग्जैक्टली हो क्यों रहा है, लेकिन 50 मेगापिक्सल का Camera जब फोटो मोड में होता है तो बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहा है। आप इस टाइम देख भी सकते हैं, व्यू फाइंडर में ही रिजल्ट की क्वालिटी ख़राब हो जाती है। तो वीडियो वाली साइड से चीज़ें मुझे थोड़ी ऑफ लगी हैं। एक और चीज़ जो कि मुझे समझ नहीं आई वो ये है कि इस मोबाइल फ़ोन की ऑनलाइन स्पेक्स में 4K video recording front camera में मेंशन की गई थी, एक्चुअल में 1080p है। तो इस रेंज में 1080p क्यों दी जा रही है वो भी एक क्वेश्चन है, क्योंकि Vivo was the first company जिसने 4K front camera में देना स्टार्ट की थी, तो वो एक चीज़ है। आ, इसके अलावा भाई आ, तस्वीरों और वीडियो की क्वालिटी से अगर हम बाहर आते हैं तो बैक Camera की भी क्वालिटी की थोड़ी बात कर लेते हैं, और बैक Camera का भी रिजल्ट मोर और लेस सेम ही है। बैक Camera के अंदर भी वो जो आपको चिट्टा चिंट सी सफ़ेदी वाला सीन है ना वो ज़रूर मिलता है। हर तस्वीर ओवर एक्सपोज्ड आती है और ऐसा लगता है कि बैक पे कोई वाइट कलर का ना शॉपर रख के फिर वीडियो रिकॉर्ड हुई है। तस्वीरें बहुत हाई क्वालिटी की आती हैं, तो अगर आप पिक्चर्स के लिए फ़ोन देख रहे हैं ये इस रेंज में वन ऑफ the best है, लेकिन अगर आप वीडियो के लिए सोच रहे हैं तो भाई मसले आएंगे आपको। आ, इसके अलावा यहाँ पर मैं ये चीज़ क्लियर कर दूं कि आ, इस मोबाइल फ़ोन के अंदर जो Software Experience है वो एंड्रॉयड 11 आपको देखने को मिल जाता है, आ, जो कि फन टच का जो OS है 12 उसके ऊपर बेस्ड है, तो मोर और लेस काफ़ी सिंपल और सिंपलिस्टिक किस्म का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ज़्यादा ब्लोटवेयर भी आपको देखने को नहीं मिलती, तो उस साइड से भी ये मोबाइल फ़ोन काफ़ी हद तक सॉर्टेड है। अदर देन दैट अगर आप Gaming परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो जैसे मैं बता चुका हूँ कि सेम Gaming परफॉर्मेंस इससे काफ़ी नीचे के प्राइस टैग में आपको मिल जाती है, तो गेमर्स के लिए ये फ़ोन नहीं बना और ना ही वीवो इसको इस तरह मार्केट कर रही है, तो गेमर्स इस फ़ोन को वैसे ही सोच सकते हैं कि मतलब ये आपके लिए नहीं बना। ऐसा नहीं है कि ये Gaming बुरी करेगा, अगर आप ये फ़ोन ले लेते हैं तो ये आपको Gaming करवा सकता है, लेकिन गेमर्स के लिए बना नहीं है, तो I would not recommend any gamer to buy it. लेकिन अगर आप बाय करते हैं तो गेम की क्वालिटी बुरी भी नहीं है, वही क्वालिटी है जो कि आप एक मिड रेंज फ़ोन से एक्सपेक्ट करेंगे जिसमें G96 का जो Processor है वो लगाया गया होगा। एक एरिया जहां पर ये मोबाइल फ़ोन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है वो इसके Biometrics हैं। अगर आप फिंगरप्रिंट स्कैनर की बात करते हैं तो वो भी आपको इन Display देखने को मिल जाता है, और अगर आप फ्रंट कैमरा के फेस आईडी सिस्टम की बात करते हैं तो वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा तेज़ लगा है। तो Biometrics वाली साइड से ये मोबाइल फ़ोन अगेन मुझे एक काफ़ी डिसेंट डिवाइस लगी है। और इसके अलावा इस मोबाइल फ़ोन के अंदर लगाई गई है 4050 mAh की Battery, वो जो 172 आपको दिया था ना वेट स्केल के ऊपर इसने, और वो शशका मारा था कि भाई मैं तो सबसे मतलब लाइट वेट फ़ोन हूँ। उसका नुकसान ये है कि आपको इसके अंदर जो Battery है वो काफ़ी कम देखने को मिल रही है, और उसकी वजह से इस मोबाइल फ़ोन के अंदर जो Battery लाइफ है वो भी आपको ऑब्वियसली कम देखने को मिलेगी, क्योंकि MediaTek का Helio G96 का Processor कोई लाइट वेट Processor नहीं है, उसने Battery खींचनी है, उसने Battery चूसनी है। तो जो 5000 mAh की Battery वाले फ़ोन होते हैं वो भी आपको स्टैंडर्ड Battery लाइफ प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर इसके अंदर 4000 mAh की Battery आपको तंग करेगी थोड़ा सा, लेकिन इसके साथ जो चार्जिंग टेक्नोलॉजी है वो 44 वॉट की आ रही है, तो उस साइड से आपको कोई ख़ास किस्म की प्रॉब्लम नहीं होने वाली। और एक एक 171 ग्राम का है, दूसरा भी 171 ग्राम का है, तो दोनों फ़ोन्स का वेट सेम है। मुझे लगा दोनों का वेट एक ग्राम का फ़र्क है, मैंने तो थंबनेल में लगा देना था दोनों के वेट में फ़र्क है, लेकिन नहीं, दोनों के वेट सेम है। एक चीज़ जो कि और नोटिसेबल है वो ये है कि इनका ये जो अरोरा टाइप का कलर है, I don't know इसका एग्जैक्ट नाम क्या है, हर कंपनी डिफरेंट रखती है, इस पर आपको फिंगरप्रिंट शो नहीं होते, लेकिन ये जो ब्लैक है ना ये तो बहुत ही जल्दी गंदा हो जाता है, तो देख लेना ये शाइनी कलर है, डिपेंडिंग ऑन आपको क्या पसंद आता है, आप दोनों में से अपनी मर्जी के फ़ोन की तरफ जा सकते हैं। Final opinions की अगर आप मुझसे बात करेंगे तो मैं ये कहूँगा कि यार as a Vivo device this is very nice. ये फ़ोन अगर आप बाय करते हैं तो आपको कोई भी चीज़ बुरी नहीं मिलने वाली, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है कि आप कहो यार ये मुझे पसंद नहीं आई। लेकिन अगर आप मार्केट की बात करते हैं तो मार्केट के हिसाब से ये मैं ये कहूँगा कि कोई दस एक हज़ार महंगा है, मतलब दस हज़ार नीचे चले जाओ ना तो ये स्पेसिफिकेशन आपको दूसरे ब्रांड दे रहे हैं। अब आपने डिसाइड करना है कि वो दस हज़ार रुपये आपने एक्स्ट्रा खर्च के वीवो पे आना है या आपने वो दस हज़ार बचा के किसी और ब्रांड की तरफ जाना है, वो आपका फैसला है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, दोस्तों शेयर कर दीजिएगा। कोई चीज़ मिस कर गया हूँ तो यार अब तो हो गया ना, अब तो कुछ कर नहीं सकते, <laughs> लेकिन कॉमेंट्स में बता दूंगा। अपना ख्याल रखिएगा। This is Bilal signing off, अल्लाह हाफिज़।